एक ब्रांड एम्बेसडर बनने के बाद दीपिका पादुकोण फंस चुके हैं बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी में। क्या है वो कंट्रोवर्सी, आइए करते हैं बात। हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं Boogle Bollywood. दीपिका पादुकोण की बात करें, जैसे ही उन्होंने एक ब्रांड के साथ टाइप किया वैसे ही उस ब्रांड ने अपना शूट खत्म किया और एक ऐड बनाई और दीपिका पादुकोण ने उस ऐड को अपने फैंस के साथ कर दिया शेयर। और जैसे ही वीडियो लोगों तक पहुंची और एक डायरेक्टर थे जिन्होंने दीपिका पादुकोण की इस ऐड पे कुछ आरोप लगाए हैं। उनका मानना यह है कि जो उन्होंने सेट क्रिएट किया था अपनी फिल्म में, हूबहू वही सेट क्रिएट किया गया है इस ऐड में और बिना परमिशन के साथ इस सेट को यूज़ किया गया है। बता दें डायरेक्टर का नाम है सोनी तारपुरवाला और उनकी मूवी थी ये बैले जो नेटफ्लिक्स पे हुई थी रिलीज। उस मूवी की बात करें तो उस मूवी में एक स्टूडियो को यूज़ किया गया था जिसमें डांस सिखाया जाता है और वैसा ही स्टूडियो दीपिका की एड में देखने को मिल रहा है। तो डायरेक्टर ने आरोप लगाए हैं कि इस क्रिएटिव वीडियो के पीछे चोर छुपा है। जी हाँ, उन्होंने साफ साफ कहा है कि मेरे सेट को चोरी किया गया है और जैसे ही हमने ये सेट बनाया था अपना शूट खत्म करके अपने सेट को डिसमेंटल कर दिया था और आपने बिना परमिशन के साथ मेरे सेट का इस्तेमाल किया है तो आप लोग चोर हैं। बता दें सोनी ने एक पोस्ट को शेयर किया था जिस पे रिप्लाई भी किया है रूपिन सूचक ने, जो उस ऐड के प्रोडक्शन डिजाइनर हैं, और उन्होंने साफ साफ कहा है कि मेरी डायरेक्टर ने ही ऐसे करने को कहा था। और अगर हम उस ऐड के डायरेक्टर की बात करें तो उनका नाम है नादिया मार्कोडोडसन और उन्होंने अभी तक कोई रिप्लाई नहीं दिया है सोनी को। लेकिन दीपिका की इस ऐड अब फंस चुकी है बवालों में और फिर से इस मस्तानी एक्ट्रेस का नाम फंस चुका है कंट्रोवर्सी में। अगर हम ऐड की बात करें तो ऐड तो बेहतरीन शूट की ही गई है, लेकिन जो सेट है वो चोरी का है। अब देखना यही बाकी है कि ये केस कहाँ तक पहुँचता है, सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे रहता है या फिर इस पे कोई कानूनी कार्रवाई भी होती है। लेकिन आपकी क्या राय है इस सब केस पे, आप अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा और बॉलीवुड के साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिएगा हमारा चैनल जिसका नाम है Boogle Bollywood.